Hello students, Prince sir के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। आप सभी को याद होगा MPPSC ने जब प्रीलिम्स 2021 का रिज़ल्ट जारी किया था, उस समय मुझे सैकड़ों अभ्यर्थियों ने मैसेज किया था, ये प्रूफ्स भेजे थे कि किस प्रकार से ओएमआर शीट में उन्होंने जो गोले भरे हैं और स्कोर कार्ड में जो उनके मार्क्स MPPSC ने जारी किए हैं वो उससे मेल नहीं खा रहे हैं। तो समय समय पर इस बीच में आप सभी के मैसेज आते रहते हैं कि सर MPPSC की तरफ से कोई रिप्लाई नहीं आया है। कॉल करते हैं तो वो कहते हैं वेबसाइट देखते रहिए, लेकिन अब तो mppsc prelims 2021 का रिज़ल्ट भी जारी होने वाला है, तो क्या हमारे मार्क्स जो हैं वो नहीं बढ़ेंगे स्कोर कार्ड में? इसी पर बात करेंगे इस पॉडकास्ट में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, डिस्क्रिप्शन में जाइए, इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम सभी की लिंक्स दी गई हैं, जहां पर हम आप सभी के लिए free answer writing, general knowledge, video lectures, test series सभी कुछ लेकर आ रहे हैं, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही आपसे जुड़े हुए मुद्दे भी आपको समय समय पर बताते हैं, उठाते हैं, ताकि आप सभी हर खबर से रहें बाखबर। तो चलिए बात करते हैं। देखिए, MPPSC ने प्रीलिम्स 2021 का जो रिजल्ट जारी किया था उसमें सैकड़ों, एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों बच्चों की ओएमआर शीट जिसमें उन्होंने गोले बहुत ही सही तरीके से भरे थे। और आप देख सकते हैं कि उसी समय मैंने कुछ तीन चार पॉडकास्ट बनाए थे, उसमें आपको दिखाया था कि किस प्रकार से इनमें ओएमआर शीट्स में किसी भी तरह की कोई खामी कमी नज़र नहीं आ रही है, फिर भी बच्चों के स्कोर कार्ड में नंबर कम कर दिए गए हैं। और नंबर ऐसे कि किसी के तीन गोले काउंट नहीं हुए हैं, किसी के पाँच नहीं हुए हैं, किसी के एक नहीं हुआ है। तो इस तरह से बच्चों को दो नंबर से लेके बारह चौदह नंबर तक का लॉस हुआ है। लेकिन कहीं ना कहीं अभी जो mppsc mains 2019 का रिज़ल्ट आया है और MPPSC कहना चाहिए लगातार नए नोटिफिकेशंस या परीक्षाओं से जुड़ी हुई जानकारियाँ जो भी आ रही हैं, तो बच्चे उनमें व्यस्त हो गए हैं। लेकिन कुछ बच्चों के मैसेज आते रहते हैं और वो अभी भी इस बात की चिंता कर रहे हैं कि क्या MPPSC स्कोर कार्ड के नंबरों में सुधार किए बिना ही रिजल्ट जारी कर देगा। अब देखिए, ये बात उठाना या ये मुद्दा उठाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप सभी को पता है कि कोई भी बच्चा हो, चाहे वो मैं क्यों ना हूँ, अगर मेरा भी ओएमआर शीट से एक क्वेश्चन भी आपने कम स्कोर कार्ड में दिया है तो मैं तो बिल्कुल ही रिज़ल्ट जारी करें, कुछ भी करें, बट मैं अपने अधिकारों को लेकर सचेत रहूँगा, मैं अपना एक नंबर ज़ाया नहीं होने दूँगा। तो कहने का मतलब ये है कि मेरी तरह बहुत सारे सैकड़ों अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके नंबर्स कम हुए थे और उनको MPPSC ने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने शुरुआत में आपसे कहा था कि आप सीएम हेल्पलाइन पर इसकी कंप्लेन करें। हालांकि कई बच्चों ने वापस बताया कि वो कंप्लेन नहीं लेते हैं, बोलते हैं MPPSC हमारे अंतर्गत नहीं आता है या हम कंप्लेन नहीं लेंगे। तो देखिए, सीधी सीधी बात तो ये है कि MPPSC सामान्य प्रशासन विभाग के अंतर्गत काम करता है और MPPSC जो है कहना चाहिए उसी के अंतर्गत ही काम करता है। तो अब आप सभी को एम, आ, कहना चाहिए सीएम हेल्पलाइन का सहारा लेना था। उनसे कहिए कि आप शिकायत क्यों नहीं ले रहे हैं, क्या रूल है, किस रूल के तहत आप मना कर रहे हैं, उनसे उनका नाम पूछिए। और अगर वो आपकी शिकायत लेने से मना करते हैं तो फिर आपके पास ह्यूमन राइट्स कमीशन भी जाने का एक रास्ता है। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आप कहना चाहिए उनकी वेबसाइट पर जाइए, उनको मेल करिए और उनको पूरी कहानी बताइए कि किस तरह से आपने MPPSC को एप्लीकेशन दिया, इतने इतने बार कॉल किया इस स्टेट पे, सीएम हेल्पलाइन को कॉल किया, उन्होंने शिकायत लेने से बात मना कर दिया, इनसे बात हुई, MPPSC में भी जिस व्यक्ति से बात हुई हो, जिस व्यक्ति को मेल किया हो, तो ये पूरा पहले दिन से जो आपने किया, एप्लीकेशन मेल करने से लेके बात करने से लेके सीएम हेल्पलाइन को शिकायत करने से लेके पूरी बात उनको बताएं, क्योंकि ये जो है आपकी फंडामेंटल राइट्स हैं। देखिए, रोज़गार का अधिकार ये कहीं ना कहीं आपके जीवन जीने के अधिकार से जुड़ा हुआ है, क्योंकि बिना नौकरी के, बिना रोज़गार के आप जीवित नहीं रह सकते। तो ये कुछ आपके फंडामेंटल राइट्स हैं। कहीं ना कहीं आपने कोशिश कर ली है, अगर नहीं सुन रहे हैं तो आप ह्यूमन राइट्स कमीशन को लिखें, उनसे कहें कि इस विषय पर जो है उचित जो है एक्शन लिया जाए, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट्स वैसे भी आगे काम आएंगे। क्योंकि मैं अगर आपकी जगह होता, मेरा एक क्वेश्चन भी स्कोर कार्ड में कम होता, और यहाँ पर तो बच्चों के पाँच से लेके दस, पंद्रह, चौदह कहना चाहिए ऐसे नंबर कम हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन का दो मिलता है। तो आपको पता है कि पाँच छः क्वेश्चंस तक कम काउंट हुए हैं। और मैंने ये वीडियोस में पहले बताया था, एक मैंने पोल भी इसके लिए क्रिएट किया था जिससे पता चल जाए कि वाकई में सबके साथ ऐसा हुआ है। तो बस यही है कि MPPSC ने बच्चों को कोई जवाब नहीं दिया है हमेशा की तरह। और अगर MPPSC ये चीज़ को कहना चाहिए सुधारे बिना अगर रिज़ल्ट जारी करती है तो कहीं ना कहीं बच्चे अपने नंबरों के लिए, अपने अधिकारों के लिए निश्चित रूप से कोर्ट जाएंगे। और बिल्कुल ये उनको खुली छूट है, क्योंकि जैसे ही मेरिट आएगी बहुत से बच्चे दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर से कहीं ना कहीं अगर नहीं सुधारा गया तो बाहर होंगे, तो ये उनका अधिकार है, राइट है। और ये मैं आपको पहले से ही सूचित कर रहा हूँ, क्योंकि हमेशा से ही जो ऐसे मुद्दे होते हैं जो छात्रों के हितों से जुड़े होते हैं, उनके भविष्य से जुड़े होते हैं, उनको मैं उठाता हूँ। हालांकि मैं इंतज़ार करता हूँ कि शायद और भी जो शुभचिंतक हैं, हितैषी हैं अभ्यर्थियों के, वो आगे आएंगे, लेकिन आप सभी जानते हैं कि फुर्सत ही नहीं मिलती होगी उनको टेस्ट सीरीज से, नोट्स से, क्लासेस से, क्योंकि अब नोटिफिकेशन पे ही नोटिफिकेशन आने वाले हैं। तो खैर ये मुद्दे तो मेरे हिस्से में ही आते हैं और मैंने तो हमेशा से ही आपको ये कमिटमेंट किया है कि जब भी आपसे जुड़ा हुआ कोई मुद्दा आएगा, हम आपके लिए हमेशा आगे रहेंगे और आपकी बात को उठाते रहेंगे और इन संवैधानिक संस्थाओं से जो है सवाल पूछते रहेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये प्रिंस सर की मुख्य परीक्षा 2019 का टाइम टेबल है, समय सारणी है, इसको आप देख लीजिए, इसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, व्हाट्सएप करना nine six eight double five seven zero seven one two पर। ये हमारे नोट्स हैं जो कि आपके लिए बहुत ही कहना चाहिए आवश्यक कह लीजिए, महत्वपूर्ण कह लीजिए, सिद्ध होने वाले हैं। और ये आप देख लीजिए, इनकी जो कहना चाहिए बनावट कह लीजिए, कंटेंट कह लीजिए, मेहनत कह लीजिए, आपको अलग से समझ में आ जाएगा कि किस तरह से इस चीज़ का बखूबी ध्यान रखा गया है कि कोई भी चीज़ जब आपको बताते हैं, समझाते हैं, तो बाकायदा उसमें पिक्चर्स यूज़ करते हैं, सो that आपके दिमाग में वो चीज़ बिल्कुल एक इम्पैक्ट क्रिएट करे और आपको अच्छे तरीके से वो चीज़ क्या है समझ में आ जाए। एग्ज़ाम में लिखने में आसानी होगी फैक्ट्स, अगर दिमाग में चीज़ें बहुत अच्छे से आपको समझ में आएंगी। तो वही सारी चीज़ें आपके लिए हम लेकर आए हैं। आप हमारे नंबर nine six eight double five seven zero seven one two पर हमें व्हाट्सएप करिए। MPPSC mains 2019, 2021, prelims 2022, assistant registrar, MPPSC SET exam, इसके अलावा MPSI, constable, पटवारी और पट, नायब तहसीलदार का जो विभागीय एग्ज़ाम होना है, इसके अलावा भी जो भी परीक्षाएं हैं जिनकी आप तैयारी कर रहे हैं, आप बिल्कुल बेझिझक विदाउट हेजिटेशन हमसे क्वेरी करिए, इंक्वायरी करिए। ज़रूरी होने पर आपको बिल्कुल प्रिंस सर बात भी करेंगे, आपको गाइडेंस भी देंगे, समझाएंगे भी। तो I hope आप इन चीज़ों का फ़ायदा उठाएंगे। तैयारी करते रहिए, पॉजिटिव रहिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। धन्यवाद।